Hello friends, welcome back to my YouTube channel Study with Vyakhya with another video of biology for class 11. Today we are going to learn about the chapter 3 plant kingdom. Let's start. तो हम लोग ने चैप्टर फर्स्ट और सेकंड कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो उसके नोट्स में जैसे इस चैप्टर फर्स्ट की मैंने एक वीडियो उसमें डाली थी, मैं एक काम करूँगी लिंक आपको शेयर कर दूँगी, ठीक है। तो उससे ज़्यादा आपको ईजी रहेगा नोट्स करने में। वैसे जो नोट्स मैं आपको दूँगी ना वो मेरे खुद के नोट्स हैं, ठीक है। या तो आप लोग को अगर नोट्स चाहिए तो आप गूगल की वेबसाइट, आप गूगल में सर्च तो मा, सर्च मारना, उसमें उसमें बहुत सारे आएंगे नोट्स, तो उसमें भी आप देख सकते हो, वहाँ से भी अच्छे नोट्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं chapter 3 plant kingdom. Let's start. तो इसमें क्या है, इन देखो इसमें हम आपको बता देते हैं, इस इतने लंबे जो जो किंगडम प्लांटी है, यानी कि किंगडम प्लांट, इसको plant Kingdom कहते हैं मतलब। तो उसके 5 पार्ट्स हैं, एक algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. इन सब के बारे में इस चैप्टर हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे और इसके बारे में थोड़ा सा introduction, अभी introduction समझते हैं, फिर हम लोग इन सब चीज़ों के जो टॉपिक है algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, इन सब के बारे में डिटेल पढ़ेंगे। उसके बाद इनका जो रिप्रोडक्शन है, plant life cycles and alternation generation, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। In this, in the previous chapter we looked at the broad classification, हमने लिविंग ऑर्गेनिजम्स का देखा है। आर एच विटिकर जो थे इन्होंने किंगडम 5 किंगडम क्लासिफिकेशन थे, Monera, Protista, Fungi, Animalia, Plantae, जिसमें से हम लोग ने मोनरा, प्रोटिस्टा, फंजाई का जो भी डिटेल में हम लोग ने इसकी स्टडी की चैप्टर सेकंड में, और चैप्टर 3 में हम लोग plant Kingdom पढ़ेंगे और चैप्टर 4 में हम लोग एनिमल किंगडम पढ़ेंगे, ठीक है। इस चैप्टर में हम लोग किंगडम प्लांट की बात करेंगे, ठीक है। और क्या है, हाँ, और we must stress here that our understanding of the plant kingdom it has change over time. देखो इसमें कहा गया है कि जो किंगडम प्लांट है उसमें जैसे कि जो क्लासेस बनाई गई, जो भी ऑर्गेनिजम्स को रखा गया है, वो टाइम टू टाइम क्या हो गया है, उनका जो चेंजमेंट हुआ है, क्लासिफिकेशन चेंजमेंट आया हुआ है। जैसे कि जो fungi and members of Monera Protista जो थे हैविंग सेल वॉल्स थे, ठीक है, उनको अलग रख दिया गया है, ठीक है, एक्सक्लूडेड, एक्सक्लूडेड हटा दिया गया प्लांट, पहले plant Kingdom में रखे गए थे, उनको अलग, उनको अलग करके उनको पर्टिकुलर नाम दिया गया kingdom fungi, kingdom Monera, kingdom Protista, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया ना क्या करें हम। क्लासिफिकेशन जो हुआ, ठीक है, उनमें सेल वॉल्स पाए जाते थे तब भी उनको अलग रखा गया, ठीक है, कुछ ऐसे करेक्टरिस्टिक्स होंगे, ठीक है। सो द साइनोबैक्टीरिया, इसमें बताया गया कि जो साइनोबैक्टीरिया जैसे ब्लू Green Algae कहते हैं, जिसको क्या कहते हैं, ब्लू Green Algae कहते हैं। जैसे तुम, जैसे तुम्हारा से कोई दूसरा नाम है, जैसे जो भी तुम हो तो तुम्हारा घर में कोई दूसरा नाम होता है, जैसे दो नाम नहीं होते, वैसे इसका नाम रखा गया साइनोबैक्टीरिया को ब्लू Green Algae, ठीक है। तो अलगी ये एक तरीके से ये अलगी नहीं, इसके नाम के इधर लिखा जाता है कि अलगी है, ये अलगी नहीं है, ये एक बैक, बैक्टीरिया में आता है ये, ठीक है, किंगडम मोनरा, ठीक है, बैक्टीरिया में आता है, this is not a algae, ठीक है। तो ठीक है, in this chapter we will describe Plantae के बारे में पढ़े हम लोग। किंगडम प्लांटी के अंदर एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट सब हमने बता दिए, ये सब हम लोग अभी डिस्कस करेंगे इन सब चीज़ों के बारे में। और क्या है, let us also look at classification with an angiosperms to understand. हम लोग जो, आ, हम लोग let us look at classification in angiosperms. देखो एंजियोस्पर्म्स यानी हमारे क्या होता है, एंजियोस्पर्म्स हमारे जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, ठीक है, उनकी बात होती है, उनको कहते हैं एंजियोस्पर्म्स, ठीक है। आ, और इसमें हम लोग क्या देखेंगे कि क्लासिफिकेशन सिस्टम में जो हुआ है कैसे उसने इन्फ्लुएंस मतलब प्रभाव डाला है। The earliest system of classification, सबसे पहले जो था वो सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स पे था। मतलब कि कहने का मतलब ये है कि जो पहले जो क्लासिफिकेशन हुआ था किंगडम प्लांटी में वो मार्फोलॉजिकल था। मार्फोलॉजिकल मतलब कि करेक्टर देखिए, यानी कलर, शेप, स्ट्रक्चर, कितनी लीव्स हैं, कौन से कलर का फ्लावर है, you know this type के बारे में बात हो रही है। इस बेसिस पे क्या था, क्लासिफिकेशन हुआ था। Character such as habit, colour को हमने आपको ना कलर है जैसे फ्लावर का, या ठीक है हैबिट यानी कि कहाँ से उसकी मतलब उत्पत्ति हुई है। It means मतलब कहने का मतलब ये है कि कहाँ से उसका हैबिटेट, यानी कि वो, वो ठंडियों के इलाकों में या माउंटेन एरियाज में वो प्लांट ग्रो करता है कि गर्मियों में थोड़ा some I am talking about something this, ठीक है। तो नंबर, नंबर मतलब शेप ऑफ लीव्स, नंबर यानी कि लीव्स कितनी है, ठीक है। एक, एक पिस्टल, अ, क्या कहते हैं, एक पिस्टल में कितनी लीव्स हैं, ठीक है, कितना वो सब कुछ बात हो रही है। दे अब बेसिस एक पिस्टल में एक ही लीफ होती है, अ, बहुत सारी लीव्स होती हैं टाइप की, ठीक है। अ, आगे हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में। और दे, they were based mainly on vegetative character. इसमें कहा गया है कि जो भी क्लासिफिकेशन था वो वेजिटेटिव करेक्टर्स और एंजोसियम, अ, सॉरी एंड्रोसियम करेक्टर्स पे ही था, जो कि लाइनस ने बताया था। उस सिस्टम को आर्टिफिशियल सिस्टम कहा गया। देखो इसमें इस चैप्टर में वैसे तो तीन सिस्टम बताए गए, artificial classification system, natural classification system और फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो मैं आपको तीनों को बताती हूँ, तीनों में कंपेरिजन भी करके बता दी जैसे अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो आर्टिफिशियल सिस्टम में क्या था, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम जो था लाइनस ने जो किया था उसमें इन्होंने ये वेजिटेटिव करेक्टर्स और एंड्रोशियम करेक्टर्स के अकॉर्डिंग उसके बेसिस पे क्या हुआ था, क्लासिफिकेशन हुआ था। मतलब कि देखो समझो, इसमें सेपरेटेड है क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज, जो कि क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज होती हैं, मतलब समझे ना, जो स्पीशीज उसकी स्पीशीज जो भी किसी भी प्लांट की जो स्पीशीज है उनको बात हो रही है। They were based on a few character, कुछ ही करेक्टर्स पे जो स्पीशीज होती थी उनको ग्रुप, उनको क्लासीफाई कर, उनको क्लास में डाल दिया जाता, उनको क्लास मतलब बना दिया जाता था, ठीक है। और थोड़ा आर्टिफिशियल सिस्टम जो था, और इस सिस्टम में क्या था, जो इक्वल वेटेज दी गई, मतलब कि वो किसको वेट इक्वल वेटेज दी गई थी, वेजिटेटिव और सेक्सुअल करेक्टर्स, यानी कि वेजिटेटिव करेक्टर्स यानी कि जो फूल पत्ती जो भी है, ठीक है, रूट्स, इन सबको उसके बारे में बात हो। सेक्सुअल करेक्टर्स वो जिसमें से कि, अ, कैसे किसी भी प्लांट में रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, उसकी बात होती है, ठीक है। That is not acceptable, ये एक्सेप्टेबल नहीं था, क्योंकि देखो आर्टिफिशियल सिस्टम में क्लासिफिकेशन किसके अकॉर्डिंग किया था? वेजिटेटिव, यानी वेजिटेटिव यानी कि फूल पत्ती या जो भी एक्सटर्नल जो करेक्टर्स दिखते हैं, यानी एक्सटर्नल जो हमें दिख रहा है, ठीक है। और सेक्सुअल करेक्टर्स वो जिससे उनमें रिप्रोडक्शन हो रहा है, कैसे रिप्रोडक्शन, यानी सेक्सुअल करेक्टर्स यानी कि जैसे हिबिस्कस का फ्लावर देखा, उसमें आपने देखा होगा कि एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, एक मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, you know इसके बारे में। तो इसमें दोनों को इक्वल वेटेज दी, यानी कि वेजिटेटिव करेक्टर सेम है, उन दोनों को इक्वल बता दिया, पर ऐसा नहीं है। क्यों ऐसा नहीं है? क्योंकि जो वेजिटेटिव करेक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, इन्वायरमेंट के द्वारा इफेक्ट होते हैं, समझ में आ रहा है। जैसे इन्वायरमेंट बदलता है तो क्या होता है कि जो प्लांट्स होते हैं, जैसे लीफ होते हैं वो मॉडिफाई होती है, रूट्स मॉडिफाई होते हैं, पर सेक्सुअल करेक्टर्स में ये सब चीज़ें नहीं देखी जाती। तो वो इन सब चीज़ों के हिसाब से तो ये जो सिस्टम था वो लंबे समय तक नहीं चला था। फिर आया कौन सा सिस्टम, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम। इसके अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन कैसे हुआ, इसमें क्या था कि नेचुरल एफिनिटीज़, क्या लिखा है, एफिनि-, हाँ, affinities among the organisms and consider, ठीक है। मतलब कि इसमें हम बताते क्या दे रखा है, अच्छा इस पहले देख लेते हैं लिखा क्या है इसमें, हम समझ लेते हैं। Are not external features, इसमें कहा गया है कि जो नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम जो था इसमें सिर्फ एक्सटर्नल फीचर्स नहीं लिखे, not, not only the external features, मतलब कि कहने का मतलब ये कि इसमें इंटरनल फीचर्स लिखे, मतलब कि जैसे अल्ट्रा स्ट्रक्चर, अल्ट्रा स्ट्रक्चर, ठीक है, एनाटॉमी, एनाटॉमी यानी कि किसी प्लांट के अंदर के, ठीक है, ये कितने क्लोरोफिल, सॉरी क्लोरोफिल वाले प्लांट, सब सभी प्लांट्स में क्लोरोफिल होता है, जैसे कि कितनी लेयर्स हैं, you know embryology, embryology समझ में आती है ना क्या कह रहे हैं हम, कि जहाँ पे, अ, जायगोट बनता है, जायगोट जब एम्ब्रियो बनता है उसके, उसके बारे में स्टडी, ठीक है। फाइटोकेमिस्ट्री, फाइटोकेमिस्ट्री नहीं इलेक्ट्रिसिटी, जैसे कि कुछ प्लांट्स जो होते हैं कि, अ, हेटरोट्रॉफिक भी होते हैं, बहुत कम प्लांट, जैसे कि, अ, वीनस फ्लाई ट्रैप, पिक्चर प्लांट के कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं, कुछ अलग अलग वैरायटी के प्लांट्स या कुछ भी जो इलेक्ट्रिक, जो सन रे से अपना खाना बनाते हैं, उसमें कौन कौन से पिगमेंट्स पाए जाते हैं, यू नो इसके बारे में बात करें। इससे मुझे क्लासिफिकेशन किया गया। सच क्लासिफिकेशन जो था फ्लावरिंग प्लांट्स का जो किया गया था वो George Bentham and Joseph Dalton Hooker, ये बहुत इंपॉर्टेंट नेम है, याद कर लो, George Bentham, Joseph Dalton Hooker, George Bentham, Joseph Dalton Hooker, ठीक है, याद हो जाएगा नाम, याद हो जाएगा ना, ईजी है, छोटा नाम है, छोटा है ना नाम, बस जॉर्ज बैंथम इजी है, जोसेफ डाल्टन हुकर थोड़ा बड़ा हो जाएगा, लर्न हो जाएगा ना। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने, इन्होंने नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया था। इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में क्या था कि इसमें ना है एक्सटर्नल फीचर्स के साथ साथ इंटरनल फीचर्स भी लेकर आए थे। इसमें क्या था कि एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी, फाइटोकेमिस्ट्री, ये सब चीज़ें आई थी, समझे ना। इंटरनल की बात हो ना, इंटरनल स्ट्रक्चर्स, इंटरनल फीचर्स, ठीक है। अब बात करते हैं हमारा, आ, सेक-, हमारी दूसरी कैटेगरी के, हमारी थर्ड कैटेगरी जिसमें क्लासिफिकेशन आया था, At present phylogenetic classification system हुआ था। इसके क्लासिफिकेशन सिस्टम में क्या था, जो कि ऐसा सिस्टम था आया, मतलब कि जो उसमें सुधार, जैसे क्या है कि देखो आगे आगे जैसे बढ़ते समय टाइम जैसे बीतता रहता है तो क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं, किसी चीज़ में रिकवरी होती है। जैसे कि इंडिया की अगर हिस्ट्री देखो तो थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे, कंफ्यूज नहीं मतलब कि थोड़ा बोर हो जाओगे, बोर नहीं होना। तो इसमें बस ये कहना चाहती, इसमें ये है कि जैसे तरक्की होती है, तरक्की समझो ना, जैसे कि जैसे डेवलपमेंट होता रहता है तो नई नई चीज़ें आती है, तो पुरानी चीज़ हटा दी जाती है, पर उसके साथ और ऐड भी की जाती है, समझ आ रहा है। तो वैसे आर्टिफिशियल सिस्टम आया तो वो सब वो एप्लीकेबल नहीं हो, क्योंकि उसमें वेटेज दिया गया, दोनों वेटेज, दोनों को वेटेज यानी वेजिटेटिव और सेक्सुअल करेक्टर्स दोनों को वेटेज दी गई थी। अब क्या गया नेचुरल क्लासिफिकेशन, जिसमें इंटरनल फीचर्स और एक्सटर्नल फीचर्स दोनों को बात बताई गई। अब क्या फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम है, इसमें क्या है, इसमें इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स क्या होते हैं कि एंसेस्टर्स, किसी भी ऑर्गेनिजम्स के जो एंसेस्टर्स, यानी कि किसी भी प्लांट का जो भी एंसेस्टर्स उसकी बात हो रही है कि वहाँ से कहाँ से उत्पत्ति हुई, वो सब चीज़ें जानकारी भी हो, हो, ठीक है। तो जैसे जैसे तरक्की होती गई साइंस में, वैसे वैसे नई नई चीज़ें आती रहीं, ठीक है, सुधार होते हुए, वैसे वैसे क्लासिफिकेशन में भी सुधार होते हो, हो होते हुए हैं, ठीक है, और अभी भी होते हैं क्योंकि दिन रात साइंटिस्ट लगे रहते हैं, ठीक है, खोज में कुछ खोज रहे होंगे, ठीक है। तो ये बताते हैं इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स क्या है, between the various organisms are acceptable. Acceptable इसमें कहा गया कि रिलेशनशिप वो बताएगा जो कि वेरियस में एक्सेप्टेबल, यानी कि इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो ऑर्गेनिजम्स एक्सेप्टेबल थे, इनके पूर्वज क्या थे, उनकी बात हो रही है। That assumes ये बताया गया कि organism belong to the same taxa, जो ऑर्गेनिज्म सेम टैक्सा से बिलोंग करते थे वो कॉमन एंसेस्टर। देखो जैसे कि प्लांट्स है, जैसे छोटे छोटे जो भी प्लांट्स है, ठीक है, उनका ग्रुप बनाया गया, ठीक है, उनमें जो टैक्सा देखा गया, मतलब कौन सी कैटेगरी है उस हिसाब से इनको कैटेगरीज में डाला गया, कैसे इनके कॉमन एंसेस्टर देखे गए, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ थी जिसके हिसाब से क्लासिफिकेशन में हेल्प हेल्प मिली, ठीक है। जैसे इसके पूर्वज क्या हैं, इसमें प्लांट के पहले कैसा था, इसमें कैसे कैसे डेवलपमेंट हुआ समय के हिसाब से, तो ये सब चीज़ें भी देखी गई, ठीक है, इस हिसाब से इनको कैटेगराइज किया गया। हमने क्या बताया था, टैक्सा मतलब क्या होता है, कैटेगरी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। We know use information from many other sources, हम लोगों ने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो ली है to resolve difficulties in classification. Classification जो बहुत सारी डिफिकल्टीज जो भी आ रही थी, पहले आर्टिफिशियल था, अब नेचुरल, अब क्या फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम, ठीक है, वो सब क्या वो धीरे धीरे सुधरती रही, सुधर सुधरी, ठीक है। These become more important when there is no supporting fossil evidence. ये these become more important, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया जब इसके फॉसिल एविडेंस नहीं मिलते थे। अब ठीक है, तो ये सब चीज़ें ढूंढी गई, जैसे साइंटिस्ट ढूंढी तो ये बहुत डिफिकल्ट हो गया था, ठीक है। अब क्या है, इजी है।
ठीक है, अभी भी खोज हो रही है काफ़ी। अब बात करते हैं व्हाट इज़ न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी क्या है। चलो वर्ड से ही हम इसकी डेफिनेशन बनाते हैं। टैक्सोनॉमी, चलो हम लोग टैक्सोनॉमी जाना है ना, क्या होता है। देखो न्यूमेरिकल यानी नंबर, ठीक है, न्यूमेरिकल मतलब नंबर है। टैक्सोनॉमी क्या होती है? टैक्सोनॉमी यानी कि वर्गीकरण करना, यानी कैटेगराइजेशन करना, ठीक है। तो मतलब कि इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब यही होगा कि हम किसी भी चीज़ को जब कैटेगराइज करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, नंबर देते हैं। क्या देते हैं? नंबर देते हैं। देखो क्या लिखा है, which is now easily classified by using computers. Computer भी टेक्नोलॉजी आई तो कंप्यूटर्स में भी इसकी डिटेल्स बनाई गई नंबर डाल के। Is based on all observable character. देखो एक चीज़ आपने टेंथ क्लास में पढ़ी होगी, जैसे कि ये जो पी प्लांट था, पी प्लांट, ठीक है, तो टी टी था, एक टी था, ठीक है, टी था, ठीक है, टी टी दोनों का टी टी, ठीक है, टी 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 टी, ठीक है। तो हमें पता था कि तीन चीज़ें, ठीक है, ये जो चीज़ें होती है ना कि हम लोग रेशियो में थ्री रेशियो वन क्या था, थ्री रेशियो वन, तो ये जो है ना ये न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी है। मतलब टैक्सोनॉमी क्या है, वर्गीकरण करते हैं कि हमने ऐसे रेशियो बना दिया, ये हम लोग ने टेंथ क्लास में पढ़ा, कुछ इस हिसाब से किया गया है, ठीक है। कंप्यूटर्स में क्लासिफिकेशन, ये हम एग्जांपल बता रहे हैं, ठीक है, हम इसी की बात नहीं कर रहे सिर्फ, ठीक है। तो पी प्लांट का एक्सपेरिमेंट किया गया था, ठीक है। तो इसमें न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी यानी कि वर्गीकरण किया गया, न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल यानी कि नंबर भी डाला गया, नंबर, ठीक है। कंप्यूटर्स में डाला गया जैसे कि नंबर और कोड्स डाले गए, ठीक है, असाइन टू ऑल, थोड़ा हम्म क्या, हाँ नंबर डाले गए, हाँ नंबर्स और कोड्स के द्वारा इसमें किया गया है, ठीक है। डाटा देन प्रोसेस्ड, ठीक है, डाटा जैसे कंप्यूटर में भी पूरा डाटा डाले गए, ये प्लांट है, इसका ये नंबर है, थ्री रेशियो वन, कुछ ऐसे ऐसे समझ लो, थोड़ा अगर समझ में आया ना क्या कह रहे हैं, तो इसके बारे में और आगे बढ़ोगे पढ़ोगे आप लोग डिटेल में, ठीक है। अभी आपके NCERT में इतना ही दे रखा और एक्सप्लेन करके इसमें नहीं दे रखा इतना। In this way each character जो था उसको इक्वल इंपॉर्टेंस दी गई, समझ आ रहा है। उसमें पहले क्या था, इक्वल वेटेज वेजिटेटिव और सेक्सुअल दोनों को दी गई थी, ठीक है। और नेचुरल में क्या कहते हैं, दोनों करेक्टर्स यानी एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों को, ठीक है, दोनों थे। फाइलोजेनेटिक इसमें फॉसिल फ्यूल यानी एंसेस्टर्स आए, एंसेस्टर्स के जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो किससे बिलोंग करता है उसकी बात हो रही है। और अभी क्या दे रखा है इसमें कि इस तरीके से जो करेक्टर्स है इक्वल इंपॉर्टेंस दी गई कि हर एक ही चीज़ इंपॉर्टेंस है। At the same time hundreds of characters can be consider. हाँ, इसमें सही बात थी कि जो हंड्रेड्स ऑफ करेक्टरिस्टिक्स जो हैं किसी भी प्लांट के, या ठीक है plant Kingdom में बात हो रही है तो किसी प्लांट के माने कंसीडर कंसीडर यानी कि माने गए, ठीक है। अब बात करते हैं साइटोटैक्सोनॉमी क्या होती है और केमोटैक्सोनॉमी क्या है, कीमोटैक्सोनॉमी, ठीक है। और साइटोटैक्सोनॉमी क्या होती है कि साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, मतलब साइटोलॉजिकल इंफॉर्मेशन क्या होती है, क्रोमोसोम्स नंबर, ठीक है। स्ट्रक्चर कैसा है, बिहेवियर कैसा है, यानी कि क्रोमोसोम्स का नंबर, जैसे कि ह्यूमन में फोर्टी थ्री है, किसी और ऑर्गेनिजम्स में कोई और पेयर का होगा, सिक्स पेयर का या ट्वेंटी पेयर, ठीक है, कुछ इस टाइप की बात कर रहे हैं, ठीक है। क्रोमोसोम्स नंबर समझा क्या कहना है। कीमोटैक्सोनॉमी क्या होती है, कीमोटैक्सोनॉमी यानी केमिकल जो होते हैं प्लांट में, ठीक है, उसकी बात हो रही है। Resolve to resolve confusion are also use by taxonomist these days. इस समय जो टैक्सोनॉमिस्ट इन these days क्या मतलब भाई जब डिस्कवरीज, ठीक है, तो केमोटैक्सोनॉमी वो होती है जिसमें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करते हैं, बायोकेमिकल्स हो गए, ठीक है, उनकी बात करते हैं वो केमोटैक्सोनॉमी, ठीक है। और प्लांट के जो भी केमिकल्स कॉन्स्टिट्यूएंट्स पाए जाते हैं, ठीक है, टू डिसॉल्व कन्फ्यूजन करने, जैसे कि सेल है, साइटोप्लाज्म, ठीक है, उसमें साइटोप्लाज्म में क्या क्लोरोप्लास्ट है जो भी देखो साइटोप्लाज्म जेल लाइक स्ट्रक्चर किसी भी सेल का, जैसे क्लोरोप्लास्ट है, कोई भी पिगमेंट, उसमें कौन से केमिकल्स हैं, क्या क्या है, कौन से प्रोटीन के जो न्यूक्लियस है, ये सब बात हो रही है, ठीक है, इन सब चीज़ों की बात होती है यहाँ पर। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, आ, कौन क्या स्टार्ट करते हैं, किंगडम अलगी। चलो थोड़ा सा introduction इसमें थोड़ा सा और इसमें थोड़ा डिटेल में जाते हैं। अम, देखो आ, पहले क्या था कि थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे देते हैं यही कि, कि जैसे कि जो भी आपको पता है ना कि जो भी और हम कोई भी ऑर्गेनिज्म सबसे पहले कहाँ डेवलप हुआ था, कहाँ हुआ था, पानी के अंदर, ठीक है। तो पानी के अंदर क्या हुआ था, किसी भी जीव का उत्पत्ति हुई थी, इवोल्यूशन क्या से हुआ, पानी से हुआ। आ, कोई बैक्टीरिया नाम का ऑर्गेनिज्म था, ठीक है, बैक्टीरिया ऑर्गेनिज्म था, उससे बड़े ऑर्गेनिज्म बने, छोटा ऑर्गेनिज्म बना, फिर उससे बड़ा बना। अब ऑर्गेनिज्म, उस ऑर्गेनिजम्स ने धरती पे कदम रखा, धरती पे रखा, ठीक है, उसके वजह से थोड़ा पेड़ पौधे तो थे ही, ठीक है, तो उसने क्या किया, उसका डेवलप हुआ, तो ऐसे करके इवोल्यूशन हुआ। तो वैसे ही plant Kingdom में भी जो इवोल्यूशन हुआ है वो कुछ इस तरीके से हुआ है। क्या हुआ कि जो अलगी है वो पानी में रहने वाला, ठीक है, पानी में रहने वाला ऑर्गेनिज्म है, पानी के अंदर ही रहता है, ठीक है। अब क्या हुआ कि उससे वो जैसे जैसे समय बीता वैसे वैसे उसको लगा कि धर हमें धरती पे जाना चाहिए, मतलब थोड़ी मतलब ज़मीन पर भी कदम रखना चाहिए। तो उसमें इवोल्यूशन हुआ, तो उसकी वजह से एक ऑर्गेनिज्म बना जिसका नाम ऑर्गेनिज्म हुआ जो कि पानी में और ज़मीन दोनों में जी रहता था, ठीक है, जिनमें सेल वॉल पाई जाती है, वो ऑर्गेनिजम्स की बात हो रही है, ठीक है, सेल वॉल टाइप ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो मतलब एनिमल्स के बारे में बात नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे, प्लांट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो डेवलप हुआ, तो वो जो डेवलप हुआ था अलगी जब डेवलप हुई थी, जो प्लांट जो पानी में भी और लैंड दोनों में रहने वाली जो कैपेबल हुई, उसको हमने ब्रायोफाइट नाम दिया। क्या नाम दिया, ब्रायोफाइटा।
समझा ना क्या कह रहे हैं? कहने का मतलब ये है कि जो ऑर्गेनिजम्स पानी और लैंड दोनों में रह, रहते हैं, ठीक है, दोनों में मतलब थोड़ा उसमें थोड़ा थोड़ा डेवलप हुआ, अलगी थोड़ा डेवलप हुआ टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है, टाइम के हिसाब से डेवलप हुआ, तो उस ऑर्गेनिज्म जो प्लांट था उस प्लांट को ब्रायोफाइट दिया, नाम दिया गया है। समझा क्या कह रहे हैं? अब क्या हुआ, उस धरती और पानी दोनों में था। अब क्या हुआ, धीरे धीरे डेवलपमेंट हुआ, इवोल्यूशन हुआ, तो वो जो ब्रायोफाइटा था, जो प्लांट जो ब्रायोफाइटा था, उसने धरती पे पूरी तरीके से कदम रख दिया। देखो ब्रायोफाइटा ने पूरी तरीके से धरती पे कदम नहीं रखा था, उसने प्ला-, पानी में भी था, यानी एक्वेटिक भी था और धरती लैंड पे भी था, दोनों उसको पानी की ज़रूरत होती थी रिप्रोडक्शन के लिए, वो बिना पानी के रिप्रोडक्शन नहीं कर पाता, इसलिए धरती पे उसने थोड़ा मतलब पूरा डेवलप पूरा कैपेबल नहीं था कि वो बिना, अ, पानी के मतलब रह सके, बिना एक्वेटिक हुए रह सके। तो क्या हुआ, जो ब्रायोफाइटा था उसमें इवोल्यूशन हुआ, वो इवोल्यूशन हुआ तो वो किसमें चेंज हो गया, टेरिडोफाइटा में। किसमें, टेरिडोफाइटा, ठीक है, टेरिडोफाइटा। अब जो पूरे धरती में मतलब कि सॉरी लैंड में कैपेबल थे, ठीक है, कैपेबल थे रहने के लिए, ठीक है। अब क्या हुआ, और इवोल्यूशन हुआ, और इवोल्यूशन हुआ तो क्या हुआ कि जो टेरिडोफाइटा थे वो टॉल होते गए, मतलब कि उनमें ऐसा डेवलपमेंट हुआ कि उनमें फ्लावर्स देखने को मिले, ठीक है, उसमें सीड देखने को मिली। और ये जो इवोल्यूशन हुआ वो एंजियोस्पर्म जिम्नोस्पर्म बना, ठीक है। उसके बारे में बात करेंगे हम लोग आगे, कैसे टेरिडोफाइटा में जैसे इवोल्यूशन हुआ वो क्या बना, एंजियोस्पर्म बना, जिम्नोस्पर्म बना, उस फ्लावर बना, फ्लावर से कैसे फ्रूट बना, you know long long trees जो टॉल ट्रीज हैं, ठीक है, कैसे बना वो, ठीक है, तो उसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। और कैसे कैसे जो इ-, जैसे ये जो क्लासिफिकेशन हुआ है वो इस इवोल्यूशन के अकॉर्डिंग ही हुआ, जैसे algae, bryophyta, pteridophyta, angiosperm, gymnosperm, ठीक है, तो इसमें इसके बारे में बताया गया है। तो स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक अलगी। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, अगर बोर ना हो रहे हो तो थोड़ा और थोड़ा introduction दे देते हैं अलगी के बारे में, ठीक है। तो स्टार्ट कर देते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो अलगी, अलगी क्या है? Algae chlorophyll bearing, chlorophyll bearing समझ आ रहा है, क्लोरोफिल है इसमें, सिंपल है, सिंपल है क्योंकि ये पानी में रहने वाला जीव है, मतलब प्लांट है। थैलॉइड है, थैलॉइड यानी कि इसका स्ट्रक्चर है वैसा वाला, ये ऐसा स्ट्रक्चर है थोड़ा, ठीक है, ऐसा। ऑटोट्रॉफिक है, ऑटोट्रॉफिक समझ में आ रहा है, मतलब क्लोरोफिल है तो ऑटोट्रॉफिक तो हो गई ना, अपना भोजन खुद बनाता है। लार्जली एक्वेटिक, लार्जली एक्वेटिक यानी कि पूरा अलगी एक्वेटिक है, फ्रेश वाटर और मैराइन ऑर्गेनिज्म है ये, ठीक है, समझा क्या कह रहे हैं हम। They occur in a variety of other habitats, काफ़ी जगह पाए जाते हैं, जैसे कि मॉइस्ट स्टोन्स में, पानी ज़रूर इसमें मिलेगा, पानी ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता, वहाँ अलगी नहीं डेवलप हो सकता, ठीक है। सॉइल्स, ठीक है, वुड, इन सब में यहाँ पे पानी होना चाहिए, वहीं अलगी आपको मिलेगा। समझ में आ रहा है क्या कह रहे हैं? Some of them also ocean, ocean in association with fungi, ocean में पाया जाता है, ठीक है। और ये फंजाई के साथ हमने क्या बताया, हम लोगों ने पिछले वाले चैप्टर में कि लाइकेन के बारे में हम लोग ने पढ़ा था ना कि वो अलगी जो है फंजाई के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन जो बनाता है, ठीक है, उसके बारे में बहुत बत, हमने बताया था आपको। तो वही lichens and animals sloth bear. देखो एक स्लॉथ बियर है, एक और एनिमल है, ठीक है, उसकी पूरी वो पता है क्या है कि वो नहाता नहीं है, जो स्लॉथ बियर है वो नहाता नहीं है, ठीक है, उसके ना नहाने की वजह से उसकी पूरी बॉडी में अलगी डेवलप हो गई है। अलगी समझ आ रहा है, डेवलप कैसे हुई? गंदगी की वजह से, नहाता नहीं तो पूरी उसकी बॉडी में, आप गूगल में सर्च मारना स्लॉथ बियर, ठीक है, मारना मजा आएगी देखना कि उसकी बॉडी देखना उस एनिमल की कैसी लगेगी, इतनी गंदी सी एकदम ग्रीन ग्रीन सी, पूरी उसके जो हेयर्स है ना बॉडी के हेयर्स पूरे ग्रीन ग्रीन से डस्ट उसमें चिपकी रहती है, वैसा ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, मतलब ऑर्गेनिज्म वैसा एनिमल है, ठीक है, स्लॉथ बियर, ठीक है। उसकी पूरी बॉडी में क्या होता है कि अलगी चिपकी रहती है। उसके बारे में आप गूगल में ज़रूर सर्च करिएगा अभी वीडियो देखने के बाद, ठीक है, अभी छोड़ के मत जाओ। The form and size of algae is highly variable. जो साइज़ है और जो भी फॉर्म है वो वेरिएबल है, वेरिएबल यानी कोई डेफिनेट नहीं है, समझ आ रही क्या कह रहे हैं हम। फिगर 3.1 अभी देखते हैं। द साइज रेंजेस जो है माइक्रोस्कोपिक यूनिसेलुलर है फॉर्म्स, ठीक है, यूनिसेलुलर फॉर्म्स यानी कि क्लैमाइडोमोनास से लेकर कॉलोनियल भी होता है, कॉलोनियल मतलब कि ग्रुप में भी रहता है, जैसे कि इसमें क्या यूनिसेलुलर यानी कि एक सेल में अपनी लाइफ साइकिल बिगाने एक सेल। अब अब इसमें कहा गया कॉलोनियल फॉर्म्स, कॉलोनियल फॉर्म जैसे कि ये खूब सारे एक साथ रहते हैं, खूब सारे, ठीक है, कॉलो कॉलोनियल फॉर्म्स है जिसे वॉलवॉक्स कहते हैं, इसके बारे में दिखाएंगे। एंड फिलामेंटस होता है, फिलामेंटस, फिलामेंटस की बात करें तो कि जैसे कि फिलामेंटस, फिलामेंटस यूलोथ्रिक्स, यूलोथ्रिक्स ये फिलामेंट, ठीक है, ऐसे, ठीक है, ऐसे फिलामेंट्स बनाता है ये, ठीक है, ऐसे ऐसे फिलामेंट, ऐसे ऐसे, ठीक है, यूलोथ्रिक्स फिलामेंटस उसका बॉडी स्ट्रक्चर होता है। इसमें कहा कि डेफिनेट नहीं है, तो डेफिनेट नहीं मतलब कि इसमें ये नहीं कह सकते कि सिर्फ स्फेरिकल होता है ये, तो ये बहुत सारे टाइप के होते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट। ये क्या हमने बताया यूनिसेलुलर फॉर्म है, कौन सी, क्लैमाइडोमोनास। दूसरी कॉलोनियल फॉर्म जैसे ये, इसके बारे में, ठीक है। कॉलोनियल फॉर्म्स, वॉलवॉक्स कहते हैं, कॉलोनी बनती है, ठीक है, बना के रहते हैं, ठीक है। और फिलामेंटस, फिलामेंटस ये फिलामेंट बनाते हैं, यूलोथ्रिक्स, ठीक है। एंड स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा और यूलोथ्रिक्स फिलामेंटस होता है। A few of the marine form such as kelps, kelps form massive plant bodies. देखो ये बहुत ही, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना कि सबसे बड़ी जो अलगी है ना कैल्प्स है, ठीक है, ये सबसे बड़ी प्लांट बॉडी है। देखो बताते हैं कैसे बताइए हम। देखो ये है पानी के, देखो ये एक्वेटिक, देखो मैं बताती हूँ, ठीक है, ये ऐसे मन हम लोग एक्वेटिक थोड़ा सीन बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है ना कि ये ग्रीन ग्रीन कलर का होता है, बहुत बड़ा। आप इसके बारे में सर्च करना है, किसके बारे में, कैल्प्स, मैं बताती हूँ किसके बारे में गूगल में सर्च करना, स्लॉथ बेयर कैल्प्स के बारे में, ठीक है। ये दो चीज़ों के बारे में गूगल में ज़रूर सर्च मारना देखने के बाद, क्योंकि बहुत अच्छा अच्छा उसमें दिखाएंगे आपको। देखो ये ऐसे बहुत लंबा लंबा सा होता है पानी के अंदर, इसी मतलब ऐसे बहुत बड़ी बड़ी सी होती हैं, बहुत बड़ी बड़ी सी ये होती है कि जैसे कि, अ, एक जो भी मैराइन, जो भी ओशन में जो भी बोट्स चल रही होती है ना, उनकी जो विंग, अ, जो विंग्स होते हैं ना, मोटर के बाद एक विंग्स होते हैं, उसमें फंस जाती है, जिस वजह से मोटर या बोट्स जो भी होते हैं, मोटर, मोटर बोट्स जो भी होते हैं ना, वो ख़राब हो जाते हैं उनकी वजह से, क्योंकि अटक जाते हैं, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी समस्या भी है, ठीक है, बताया गया है। आगे देखते हैं, अलगी रिप्रोड्यूस, हाँ अलगी जो है वो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी करती है, एसेक्सुअल सेक्सुअल मेथड्स भी रिप्रोडक्शन करती है, ठीक है। समझा रहे क्या कह रहे हैं। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन हम हमने हमें आपको बता दिया है फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, ठीक है। रिवाइज करो क्या कह रहे हैं fragmentation. Each fragment develops into a thallus, एक फ्रेगमेंट थैलस में डेवलप हो जाता है, ठीक है। ये आप पढ़ चुके हो टेंथ क्लास में, ठीक है, बताने की ज़रूरत है क्या, नहीं ना, पढ़ चुके हो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन क्या होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पोर्स बनते हैं, the most common being the zoospores की बात करते हैं। देखो जो स्पोर्स होते हैं उनको जू स्पोर्स कहते हैं, कॉमनली इसको स्पोर्स कह देते हैं, ठीक है। तो इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जू स्पोर्स के द्वारा होते हैं, ठीक है। They are flag, uh, flagellated, motile and on germination give rise to new plants. क्या कहा गया है इसमें, हमने आपसे कहा था ना कि हम आइसोगैमी, ओगैमी, एनिसोगैमी के बारे में बात आएंगे, तो इस चैप्टर में हम आपको बताते हैं क्या है ये। फिर पहले रिप्रोडक्शन देख लेते हैं क्या है रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, क्या है इसमें, फ्रेगमेंटेशन, हमने फ्रेगमेंटेशन के द्वारा आपको बताया था। अब क्या है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी कि जू स्पोर्स, स्पोर्स का डेवलप होना, स्पोर्स बनता है, जानते हो ना वो स्पोर्स, वो स्पोर्स एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। They are flagellated, motile and no germination gives rise to new plant. देखो इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तक की बात हो रही है कि कैसे स्पोर्स बनती हैं, ठीक है।
जब बिना किसी भी, इसमें फीमेल और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट पार्टिसिपेट ना करता हो, ठीक है। अब क्या सेक्स रिप्रोडक्शन, इसमें क्या होता है कि दो गैमेट्स का फ्यूज़न होता है। हम बता चुके हैं ये भी कि आपने वो देखा होगा ना पॉलन ग्रेन्स, है ना, तो फ्लावर्स है कैसे जो वो रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, वो आपने पढ़ चुके हो, आप ये सब चीज़ें टेंथ क्लास में पढ़ चुके हो, ठीक है, तो आप रिवाइज करो, ठीक है। These gametes can be flagellated, ये गैमेट्स जो होते हैं फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं, सिमिलर इन साइज, ठीक है, एज इन क्लेमाइडोमोनास। क्लेमाइडोमोनास की बात हो रही है, देखो जो भी गैमेट, दो गैमेट का फ्यूज़न होता है सेक्स रिप्रोडक्शन के, तो दो गैमेट्स का फ्यूज़न होता है। ये जो गैमेट्स होते हैं वो फ्लैजिलेटेड होते हैं। फ्लैजिलेटेड का मतलब समझ में आ रहा है क्या कह रहे हैं, फ्लैजिलेटेड, जैसे कि कोई भी ये है, इसका फ्लैजिला, ये फ्लैजिलेटेड होना, similar, similar in size, size में सिमिलर, जैसे ये है वैसा सेम होना, ठीक है, साइज सिमिलर होना चाहिए, फ्लैजिलेटेड होना चाहिए। तो ये सब जो रिप्रोडक्शन जो होता है वो क्लेमाइडोमोनास में देखने को मिलता है। नॉन फ्लैजिलेटेड और नॉन मोटाइल जो होता है बट सिमिलर इन साइज होना चाहिए। Non flagellated, non motile, non flagellated देखो ये फ्लै-, फ्लैजिला पाया गया है नहीं, नॉन मोटाइल है ना ये। देखो जिनमें फ्लैजिला पाया जाता है वो नॉन मोटाइल होते हैं, जिसमें फ्लैजिला पाया जाता है वो मोटाइल होते हैं, और जिनमें फ्लैजिला नहीं पाया जाता है वो नॉन मोटाइल होते हैं। बट सिमिलर इन साइज, देखो इन दोनों का जो, अ, इन दोनों का जो साइज है वो कैसा है, सिमिलर है, कैसा है, सिमिलर है, इसमें भी साइज सिमिलर है। और ये कैसे है, ये फ्लैजिलेटेड है और ये क्या है, नॉन फ्लैजिलेटेड, ये नॉन या कहे तो नॉन मोटाइल, ठीक है। अब ये क्या कहा है, देखो जिसमें जो फ्लैजिलेटेड होते हैं वो साइज सिमिलर होता है, वो क्लेमाइडोमोनास में होता है, और उनमें जो रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, वो क्लेमाइडोमोनास में देखने को मिलता है। अब जहाँ पे दो नॉन मोटाइल होते हैं, जैसे कि नॉन मोटाइल होते हैं और सिमिलर होते हैं साइज, वो स्पायरोगैरा होता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि राउंड शेप में हो, ठीक है। और ऐसे रिप्रोडक्शन को हम क्या कहते हैं, आइसोगैमस कहते हैं, ठीक है, आइसोगैमस कहते हैं। आइसोगैमस का मतलब क्या हुआ कि जब जो भी फ्यूज़न हो रहा हो गैमेट्स का, उनमें क्या होना चाहिए कि नॉन मोटाइल यानी कि नॉन मोटाइल यानी कि फ्लैजिला ना पाए जाने, सिमिलर होना चाहिए साइज, ठीक है। जो भी गैमेट हो दोनों का साइज सिमिलर होना चाहिए, और दोनों नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं और या मोटाइल भी हो सकते हैं, पर दोनों सिमिलर होना चाहिए साइज। ऐसे रिप्रोडक्शन को आइसोगैमस कहते हैं, ठीक है। ऐसे रिप्रोडक्शन क्या कहते हैं, आइसोगैमस रिप्रोडक्शन कहते हैं।
अब बात करते हैं हम लोग एनिसोगैमस की बात करते हैं। Anisogamous fusion of two gametes dissimilar size. Anisogamous वो होता है जिसमें दोनों जो साइज डिसिमिलर हो सकता है। इन सम जैसे क्लेमाइडोमोनास, देखो क्लेमाइडोमोनास में भी देखने को मिलता है, ठीक है। स्पायरोगायरा और क्लैनो क्लेमाइडोमोनास जो है आइसोगैमस का एग्जाम्पल है, और एनिसोगैमस में क्लेमाइडोमोनास का भी देखने को मिलता है, जिसमें जो फ्यूज़न होता है गैमेट्स का वो डिसिमिलर होते हैं इन साइज में, ठीक है। या तो आ, कैसे भी हो सकता है, जैसे कि राउंड ऐसे, ठीक है, ऐसे कुछ करके स्ट्रक्चर, ठीक है। एनिसोगैमस कहते हैं। Fusion between one large non motile static female gamete and a small motile male gamete is termed oogamous. इसमें कहा गया है जब फ्यूज़न होता है, किसका फ्यूज़न होता है, एक large non motile, large non motile यानी कि जिसमें फ्लैजिला ना पाया जाए, एक लार्ज, एक लार्ज नॉन मोटाइल और दूसरी चीज़ क्या कही गई इसमें, स्मॉल होना चाहिए मोटाइल, जैसे कि स्पर्म, ठीक है, स्पर्म ये, ठीक है, स्मॉल, ठीक है। इनमें जो रिप्रोडक्शन होता है oogamous है, जैसे वॉल्वॉक्स एंड फोकस, ठीक है, वॉल्वॉक्स और फोकस में देखने को मिलता है। अच्छा, तो आपको समझ में आ गया होगा ना, आइसोगैमस वो होता है जिसमें सिमिलर होने चाहिए साइज, एनिसोगैमस वो है जिसमें साइज डिसिमिलर होते हैं, oogamous वो है जिसमें एक मोटाइल और एक नॉन मोटाइल, और जो नॉन मोटाइल है वो लार्ज होगा यानी स्टेटिक, देखो स्टेटिक समझते हैं ना, स्टेटिक यानी कि स्टेट मतलब कि वो कहीं मूव ना करे, ठीक है। और दूसरा, अम, दूसरा क्या है, मोटाइल मेल गैमेट यानी कि जो कि जिसमें फ्लैजिला पाया जाता हो, जो मूव, मूव करे, ठीक है। तो ये वॉल्वॉक्स और फोकस का एग्जाम्पल है। और क्लेमाइडोमोनास, जो क्लेमाइडोमोनास है वो एनिसोगैमस में भी आता है, आइसोगैमस भी देखने को मिलता है। मतलब क्लेमाइडोमोनास में आइसोगैमस का रिप्रोडक्शन, आइसोगैमस के तरीके से भी रिप्रोडक्शन हो सकता है और एनिसोगैमस तरीके से भी रिप्रोडक्शन हो सकता है, ठीक है। तो समझ आ गया ना इतना। और आगे ये स्ट्रक्चर देख लो, कल ये जो टॉपिक है मैं आपको कल अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, ठीक है, मतलब बोर ना हो जाओ फिर आप लोग बताएंगे तो, तो ये कल के लेक्चर में देख लेना, ठीक है। इसके आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे, वैसे बहुत इंटरेस्टिंग है। तो स्ट्रक्चर देख लो एक बार, स्ट्रक्चर बता देते हैं अच्छा आप लोगों को। तो इसमें पहला क्या दे रखा है, green algae, Volvox and Chlamydomonas and Chara, Chara, ठीक है, कारा कहते हैं, कारा, ठीक है। वॉल्वॉक्स, वॉल्वॉक्स की कॉलोनी पता है ना, कॉलोनी बनाते हैं ये वॉल्वॉक्स, दिख रहा है ये वॉल्वॉक्स है, ये क्लेमाइडोमोनास है। और ये क्या चीज़ है, ये है कारा, ये बहुत लंबे लंबे होते हैं, ठीक है। और ये सब अलगी है, ठीक है, अलगी है। और ये दिख रहे हैं ना, ये देखो कॉलोनी, देखो डॉटर कॉलोनी अंदर बनी हुई, पेरेंट कॉलोनी थी बड़ी सी। ये क्लेमाइडोमोनास का स्ट्रक्चर देखो, ये दो फ्लैजिला पाया गया इसमें, और ये ब्रांचेस है, एक्स, ये एक्सिस कहते हैं इस चीज़ को, ठीक है, ये स्ट्रक्चर है, ये Green Algae का एग्जाम्पल है, ठीक है। देखो अलगी के भी तीन उसको डिवाइड किया गया है, क्ला, क्ला, और तीन चीज़ों में डिवाइड किया है। कौन कौन से? Green Algae और brown algae, red algae. किसमें डिवाइड किया? क्लोरोफाइसिया, Phaeophyceae और Rhodophyceae. इन तीन, इन तीन में भी इसको क्या किया गया है, क्लासीफाई किया गया है। तो डिटेल में बताएंगे, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ और subscribe कर लीजिएगा, ठीक है, आगे के और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। और अच्छा लगे तो लाइक कर देना और, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा आज का लेक्चर, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ पूछिएगा, प्लीज़ कह रहे हैं पूछ लीजिएगा, ठीक है, बताऊंगी ज़रूर। और इन्जॉय करो, स्टडी को इन्जॉय करना चाहिए, ठीक है। किसी भी चीज़ को ना, एक चीज़ कहना चाहेंगे, किसी भी चीज़ को जितनी भी बोरिंग हो उस चीज़ को ना एंजॉय करना चाहिए, कोई भी चीज़ हो, ठीक है। बोरिंग लग रही है बट एंजॉय करो। अगर आप एंजॉय करोगे ना वो चीज़ आपको बोरिंग नहीं लगने लगेगी। Biology थोड़ी बोरिंग होती है बट थोड़ा इंटरेस्ट लो। इंटरेस्ट का मतलब है कि थोड़ा इमेजिन करके, थोड़ा इलस्ट्रेट अपने माइंड में थोड़ा इलस्ट्रेट करके उसको पढ़ो, ठीक है, तो बहुत मज़ा आएगी, ठीक है। तो इसी के साथ bye bye, see ya, have a good day, see you later, ठीक है। कल मिलते हैं फिर एक नए अमेजिंग लेक्चर के।